kasni एक आयुर्वेदिक पौधा होता है। इसका प्रयोग Ayurveda में बहुत सारी बीमारियां ठीक करने के लिए किया जाता है। तो इस kasni में protein, fibre, sugar, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin B six और फॉलेट एसिड इसमें प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। इसलिए इस kasni का प्रयोग हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। इस kasni की कॉफ़ी भी बनाकर पी जाती है। इसमें कैफीन भी नहीं होती है। तो इस kasni का प्रयोग ज़्यादातर गांव के लोग अपने खेतों में जानवरों के चारा के रूप में प्रयोग किया करते हैं। इस पौधे का प्रयोग औषधीय गुणों के अनुसार पाचन तंत्र को मजबूत करता है, हृदय को स्वस्थ रखता है, गठिया को दूर रखता है, वजन को कम करने में ये मदद करता है और कब्ज़ को ये दूर करता है। हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को ये मजबूत करता है और तनाव, अनिद्रा जैसी समस्याओं को ये ठीक करता है और सबसे ज़्यादा एक किडनी रोगों में ये रामबाण औषधि मानी जाती है। तो जानते हैं इस kasni के बारे में, इसका परिचय, इसके फ़ायदे और इसके नुकसान के बारे में कि kasni का प्रयोग हम किस प्रकार कर सकते हैं। kasni की मूल उत्पत्ति का स्थान काशन नामक नागर से माना जाता है, इसलिए इसे kasni कहते हैं। Ayurveda के प्राचीन संहिता में इसका उल्लेख नहीं मिलता। ये पश्चिमी भारत, जम्मू कश्मीर, पंजाब, दक्षिणी भारत, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश आदि में ये 6000 फीट की ऊंचाई तक पाई जाती है। इसकी ऊंचाई 60 से 90 सेंटीमीटर ऊंचा और ये शाखीय पौधा होता है। इसका तना कोणीय झुर्रीदार शाखा प्रशाखाओं से युक्त होता है। इसकी शाखाएं कठोर और फैली हुई होती हैं। इसके पत्ते हल्के अथवा गहरे हरे रंग के आयताकार भालाकार किनारे मुड़े हुए होते हैं। ये 7.5 से 50 सेंटीमीटर लंबी तथा नीचे की ओर नुकीली होती है। इसके फूल नीले रंग के 2 से 3 सेंटीमीटर व्यास में ये होते हैं। इसके फल लगभग 5 कोणीय आकार के हल्के रंग के भद्देदार छोटे और 2 से 3 पत्तियों में होते हैं। इसकी जड़ भारी भाग धूसर और अंदर से सफ़ेद रंग की होती है, जैसे कि मूली। ये लगभग 75 सेंटीमीटर लंबी होती है। ये जुलाई से सितंबर महीने में फलता और फूलता है। kasni कड़ुई गर्म कफ पित्त कम करने वाला होता है। इसका प्रयोग लीवर इसकी प्रकृति गर्म होती है, ये कफ पित्त को कम करने वाली होती है। इसके बीज ठंडे होते हैं। इस बीजों की गर्मियों में ठंडाई बनाकर भी प्रयोग किया जाता है। क्षेत्रीय भाषाओं में भी इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि इसका बॉटनिकल नाम चिकोरिया इंडिवाइसा है और इसको संस्कृत में काशनी ग्रामस्य, हिंदी में काशनी, हिंदुआ कासनी, उर्दू में तुम्बुकु ए काशनी, तमिल में काशनी, इंग्लिश में ब्लाइट चिकोरा, ब्लू कैलेक्स आदि नामों से जानते हैं। आप इसको किस नाम से जानते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। अब करते हैं इसके कुछ प्रयोग की बातें। इस कासनी का प्रयोग हम बहुत सारी बीमारियां ठीक करने के लिए कर सकते हैं, जैसे कि इस कासनी का प्रयोग सिर दर्द को ठीक करने के लिए किया जा सकता है। इसके बीज का चूर्ण एक से दो ग्राम का काढ़ा बनाकर आप सेवन करते हैं तो आपके सिर दर्द कम हो जाता है। खून की पलटी होने पर आप दो ग्राम कासनी के पत्तों को पीसकर ठंडे पानी के साथ सेवन करने से आपकी खून की पलटी बंद हो जाती है। मसूड़ों में परेशानी होने पर आप इनके बीजों का काढ़ा बनाकर गरारा करने से आपके मसूड़ों का दर्द तथा मुंह पका समस्या दूर होती है। पीलिया या जॉन्डिस में आप इस कासनी के पत्तों का रस पाँच से दस ग्राम और इसका पत्तों का काढ़ा पंद्रह से बीस ग्राम आप सेवन करते हैं तो आपके कमला और पीलिया में काफ़ी आराम होता है। मूत्र संबंधी समस्याएं होने पर जैसे पेशाब में जलन होना, पेशाब धीरे धीरे आना, पेशाब कम आना आदि समस्या में आप इस कासनी के बीजों का काढ़ा बनाकर 15 से 20 मिलीलीटर मात्रा में पीने से आपके मूत्र कुछ एवं मूत्र संबंधी बीमारियों में काफ़ी फायदा होता है। कासनी में अच्छी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, इसलिए ये हमारे ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी काफ़ी लाभदायक होता है। जोड़ों में दर्द होने पर आप इनके पत्तों को पीसकर वहां लेप कर देते हैं तो आपके संधिशूल या संधिशोथ में लाभ होता है। हृदय को सेहतमंद रखने में कासनी बहुत काम आता है। कासनी के पत्तों को आप जौ के आटे के साथ पीसकर हृदय के जगह पर लेप करने से आपको उम्दा या पागल हृदय संबंधी बीमारियों में काफ़ी लाभ होता है। आपके कार्डियोमस्कुलर जैसी डिजीज से आप बचे रहते हैं। कासनी में विटामिन ए होता है जो आपके आँखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप इसको काढ़ा बनाकर पी सकते हैं और इसके फूलों को आप पीस कर नेत्र पे बाहर से चारों ओर लगाते हैं तो आपकी आँखों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। ये आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बहुत मजबूत करता है क्योंकि इसमें विटामिन सी अच्छी मात्रा में पाया जाता है जो आपके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को अच्छा कर देता है।
सबसे ज़्यादा प्रयोग आप kasni का लीवर डिसीज या किडनी डिसीज में किया जाता है। आपका क्रिएटिन अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो भी आप इस kasni का पत्तों का सेवन करीब दो पत्ते खाली पेट सुबह कंटिन्यू खाते हैं तो आपका जो किडनी का क्रिएटिन है वो कम हो जाता है। अगर आपको ये kasni ताज़ी ना मिले तो आप इसका पाउडर तीन ग्राम की मात्रा में सेवन कर सकते हैं। आप इस kasni का प्रयोग कौन सी बीमारी में किस प्रकार करते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।